Hello friends, welcome to YouTube channel Education Niketan. Seventy BPSC की प्रीलिम्स की परीक्षा जो 30 सितंबर 2024 को संभावित थी, उसे आयोग ने बदल दिया है और आयोग ने आज एक नोटिफिकेशन के माध्यम से नई तिथियों का ऐलान कर दिया है। इस नोटिफिकेशन के मुताबिक जो अगली तिथि है वो 17 नवंबर 2024 की तिथि निर्धारित की गई है। यानी कि अब जो है सेवेंटी BPSC प्रीलिम्स 17 नवंबर 2024 की होगी। इसके रिगार्डिंग जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो कुछ ही दिनों में, यानी कि 10 से 5 दिनों के अंदर इसी माह में आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट पर रिलीज कर दिया जाएगा। इस बार उम्मीद है कि पदों की संख्या चुनावी वर्ष होने के कारण ठीक ठाक रहेगी, यानी कि आप मान के चलिए कि इस बार जो पद हैं वो 600 प्लस ही रहेंगे। बाकी जो क्लैरिफिकेशन है वो नोटिफिकेशन के बाद ही आएगा। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए 60 डेज का एक आंसर राइटिंग प्रोग्राम की शुरुआत की गई है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि हम सिक्सटी सिक्स BPSC से लगातार डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराते रहे हैं। सिक्सटी नाइन्थ BPSC का जो अभी हाल ही में रिजल्ट आया है उसमें भी कई बच्चों का इंटरव्यू कॉल हुआ है, उनकी भी कॉपी हम जो नया बैच शुरू होगा उनके साथ साझा करेंगे। ये प्रोग्राम के डिटेल्स में मैं आपको बता देता हूँ। इसमें आपको डेली एक DI का क्वेश्चन, एक जीएस के लॉन्ग क्वेश्चन, इसके बाद शॉर्ट क्वेश्चन दिए जाएंगे, यानी कि एक में पांच को शॉर्ट क्वेश्चन होंगे जो डेली दिए जाएंगे, पांच शॉर्ट क्वेश्चन आपको। तीस एसे की प्रैक्टिस कराई जाएगी। एक फुल लेंथ टेस्ट होगा जी एस वन का, जी एस टू का और एसे का। टोटल सिक्सटी डेज का प्रोग्राम है। इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में उपलब्ध है। अगर आप बुकलेट देखना चाहते हैं, जो हमारे एवोल्यूटेड कॉपीज है जो सिक्सटी नाइन्थ BPSC के, सिक्सटी एट्थ BPSC के हमारे पास, वो हम आपके साथ साझा कर सकते हैं। उसके लिए आप दिए गए नंबर पे मैसेज को पिन कर दें या कोई इन्फॉर्मेशन एक्स्ट्रा चाहते हैं तो इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। फ़ी रखी गई है two thousand five hundred. Admission process के रिगार्डिंग भी अगर आप जानना चाहते हैं तो दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर ही मैसेज भेज सकते हैं। आप देख भी सकते हैं कि पुराने जो सिक्सटी नाइन का बैच था उसमें जिन बच्चों का इंटरव्यू कॉल हुआ है उन्होंने इसमें यस करके अपना एक इन्फॉर्मेशन साझा किया है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि इस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस से जुड़ें तो पाँच सितंबर से इसकी शुरुआत हो रही है। आप पेमेंट करके इससे जुड़ सकते हैं। इसमें DI का जो सेक्शन है वो दीपांकर सर देखते हैं और बाकी जो जीएस का सेक्शन है वो मेरे और टीम के द्वारा देखा जाता है। धन्यवाद।